खबर सेमरी से विद्यालय की छत के ऊपर से निकल रही ग्यारहवीं केवी लाइन छात्रों को हो रही परेशानी, नहीं हो रहा समस्या का निराकरण। सेमरी पंचायत के शासकीय हायर सेकेंडरी बॉयज़ स्कूल के प्राचार्य महेश पाली जी ने बताया, शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय शहर की काफ़ी पुरानी शैक्षणिक संस्था है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई थी। इस संस्था से कई छात्र निकलकर देश और ज़िले का नाम रोशन कर रहे हैं। हम लोग इस उद्देश्य को लेकर यह शिक्षण संस्था चला रहे हैं। ये हमारा और सभी स्टाफ का उद्देश्य है कि इस संस्था में जो भी छात्र अध्ययनरत है, उनका भविष्य उज्जवल बनाएँ और वे पालकों का और संस्था का नाम रोशन करें। हमारे लिए सबसे बड़ी समस्या यह है कि विद्यालय के छत के ऊपर से 11 केवी की लाइन निकली है। हमने इसका सुधार किया, इसको निकलवाने का आवेदन श्रीमान ए महोदय विद्युत मंडल को लिखित आवेदन दिया, लेकिन इसकी कार्रवाई अब तक नहीं हुई। हमारे विद्यालय में तीन संकाय संचालित होती है, जिससे हमें छात्रों को जगह की कमी महसूस होती है। KhabarBharatvarsh के संवाददाता ने वहाँ जाकर जायजा लिया और देखा कि स्कूल की दीवारों में जगह जगह दरार आ गई है। स्कूल के पीछे तरफ बड़ी बड़ी घास होने के कारण जहरीले जीव जंतु घूमते रहते हैं, जिससे हमेशा जान का खतरा बना रहता है।
सर जी नमस्कार।
नमस्कार
आ, सर जी मैं आपसे आपके स्कूल के संबंध में कुछ पूछना चाह रहा हैं।
जी।
आपके स्कूल के बारे में बताएँगे आप?
जी जी जी। ए, संस्था जो है शासकीय बालक उच्चतर माध्यमिक विद्यालय सेमरी हरचंद इस शहर की काफ़ी पुरानी संस्था है। सन उन्नीस सौ बासठ में ये संस्था स्थापित हुई थी और उस समय से लेकर आज तक देखा जाए तो इस क्षेत्र की यह बहुत पुरानी संस्था है है ना। कई विद्यार्थी यहाँ से अध्ययन करके अच्छे पदों पे अपनी सेवाएँ दे रहे हैं और इस क्षेत्र नहीं अपितु इससे ज़िले का भी नाम रोशन कर रहे हैं। और उसी लक्ष्य को हमने ध्यान में रखते हुए, उसी उद्देश्य को लेके हुए हम शिक्षण कार्य यहाँ निरंतर चला रहे हैं और हमारा पूरा प्रयास रहेगा, मेरा और मेरे पूरे स्टाफ का ये प्रयास रहेगा कि जो विद्यार्थी संस्था में अध्ययनरत हैं, पूरे समय यहाँ उपस्थित, अनुशासन में उपस्थित होकर के अपना शिक्षण ग्रहण करें और शिक्षण ग्रहण करने के साथ साथ ये अपने भविष्य को उज्जवल बनाएँ और इनके पालकों का, इस संस्था का, इस क्षेत्र का और इस ज़िले का नाम रोशन करें। ये हमारा उद्देश्य
सर आपकी समस्या थोड़ी सी मैंने देखा है कि ऊपर से ग्यारह के बी की लाइन निकली हुई है तो आपने उसके लिए आवेदन दिया है क्या क्या बताएँगे कुछ?
है। ये जो लाइन यहाँ से निकली है, ये काफ़ी पहले, उस समय शायद हो सकता है ये विद्यालय न रहा हो, उस समय की ये लाइन निकली हुई है। और चूँकि पूर्व में भी हमने उनको इस समस्या से अवगत कराया है और वर्तमान में भी मैंने बताया है, मेरे विद्यार्थियों ने, मेरे पूरे स्टाफ ने, अपितु हमारे एस एम डी सी सदस्यों ने भी, से भी मैंने इन समस्या से उनको अवगत कराया है। ये जो एल टी लाइन का जो दो तार जो हैं वो तार हमारी सरस्वती कक्ष की बिल्डिंग के कॉलम से टच हो रहे हैं और टच होने के बाद वो स्पार्किंग कर रहे हैं। चूँकि बरसात का समय है, बच्चों की एक कक्षा वहाँ संचालित होती है, किसी भी समय कोई भी अगर बारिश होती है और बच्चा वहाँ जाता है तो करंट उतरने की संभावना होती है और कोई ऐसी अनायास घटना घट सकती है। इसलिए मैंने तत्काल उस चीज़ को इस विभाग को, बिजली विभाग के जो अधिकारी आदरणीय अविनाश ए आदरणीय अविनाश सिंह जी, उनको अवगत कराया, पत्र के माध्यम से उनको सूचना दी है और मैंने कहा है कि आप जल्द से जल्द इस समस्या का निराकरण कराएं ताकि मेरी ये बच्चों की जो शैक्षणिक कक्ष जो लगा हुआ है वह नियमित रूप से वहाँ संचालित हो सके। क्योंकि यहाँ तीन संकाय हैं, विद्यालय में कक्षों का अभाव है और उस दृष्टि को देखते हुए हमने एक व्यवस्था बनाई है। क्योंकि यहाँ पर 500 की दर संख्या है और अभी एडमिशन लगातार चल ही रहे हैं, आने वाले समय में संख्या बढ़ेगी बच्चों की, तो उसको दृष्टिगत रखते हुए हम चाह रहे हैं कि ये समस्या का अगर निराकरण हो जाता है तो हमारा एक कक्ष जो है कम से कम लगभग वहाँ पर पैंसठ बच्चे उस कक्ष में बैठ कर के अध्ययन कर सकते हैं। तो ये हमारी एक बहुत बड़ी समस्या है। और समस्या क्या है, ये इतनी भयावह स्थिति है कि आप हम जानते हैं कि इतनी बड़ी इलेवन के वी की जो लाइन यहाँ से निकल गई हुई है, उसमें इस प्रकार की लापरवाही कदापि कहीं भी भवन में बर्दाश्त नहीं की जाती।
तो सर आप क्या चाहते हैं बताएँ?
हम विभाग से यही चाहते हैं कि इस समस्या का स्थायी निराकरण हो। अब उन्होंने अल्टरनेटिव निराकरण जो है उस तार को एक इंसुलेटर से कुछ डिस्टेंस पे अस्थायी रूप से तार से लपेट के चले गए। अंदर पानी हवा चलती है, वो इंसुलेटर निकाल के फेंकल जाएगा, स्थिति वही रही है। सेकंड वायर उसका आपने देखा, अभी आपने भी उसको लाइव कवर कवर किया है, वो उस बिल्डिंग से टच हो रहा है। तो ये स्थिति तो इस स्थिति का निराकरण नहीं हुआ है। इस स्थिति का निराकरण तभी माना जाएगा कि जब वह पर्याप्त लगभग बिल्डिंग के बेस से दस फुट ऊंचा वायर रहे, तो अपन ये मान सकते हैं कि चलो ठीक है। और मैं तो ये चाहता हूँ कि ये लाइन ही यहाँ से हटके शिफ्ट हो जाए, तो ये समस्या आने वाले भविष्य में ये बिल्डिंग का निर्माण होना है। निर्माण का तभी संभव जब ये लाइन यहाँ से हटे। लाइन नहीं हटेगी तो हमारा इस संस्था का जो बिल्डिंग का जो प्रस्ताव भेजा गया है और आने वाले समय में जल्दी से जल्दी हमको बिल्डिंग प्राप्त होने वाली है, तो वो बिल्डिंग फिर हमारी यहाँ जाकर अटक जाएगी। तो हम चाह रहे हैं कि ये लाइन यहाँ से हट जाए।
KhabarBharatvarsh के लिए सेमरी हरचंद से कमल मेहरा की रिपोर्ट।
अपने शहर, अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि खबर हमारी, फैसला जनतंत्र का।